गुर्णोणी इसकुलें, आज हम क्राश फाइब में हिंदी ड्याग्रन सब्द विचार के बारे पढ़े हुए सब्द क्या है, सब्द कैसे बनता है, सब्द वर्ण के मेर से बनता है जैसे आ, आ, आवगी में धर, का, खा, आवगी में तो यह जो है, यह वर्ण है, तो इन ही वर्णों से सब्द बनता है यहां का बहुत सारे बारे में जी हूँ जैसे अवरत, कमल, हांखी, सेख, पीला यह सब्द है, जो कि यह वर्णों के मेर से बने है यह जो वर्णों के मेर है, इससे सब्द बने है सद्ध की परिवाशा है दो या दो से अधिक वर्लों के साथ शमू को सब्द बते हैं जैसे उदापरा काई आउलत ये जो वर्लों की मेर से बना है आ जो आउ जो रा जो आ जो ता जो आ ये जो आ है आ आ आ आउ ये सबी स्वाई वर्लों है लेकिन जो ब्यांजाइ वर्लों होते हैं जो ब्यांजाइ वर्लों होते हैं का से लेखतें ग्यार तक इसमें आप छिपा हुआ हो जैसे उचारण करते हैं का, खा, गा, तो उसमें आप समय देता में तो वो आप छिपा हुआ होता है यहां पर शब्दों की भेद, सब्दों के भेद चार बातों के बाता ग्या है पहला आथी के आधार पर, दूसरा रचना के आधार पर, तीसरा पृति के आधार पर, और चोथा है प्रयों के आधार अब आप आदेखें कि आथी के आधार पर सब्दफ दो ठक आदेग्यों है पहला सार्थक सब और दूसरा लिडार्थक शब का नमर सार्थक शब जिन शब्दों का कुछ ना कुछ अर्थ होता है उसे सार्थक शब रखते है जैसे दूद, फूल, कमल, पादी ये सब सार्थक सब है जिसका कुछ ना कुछ आर्थक प्रकट हो रहा है उसके बाद एक ये निरार्थक शब जिन शब्दों का कोई आर्थक नहीं होता है उसे निरार्थक शब्द कमते हैं जैसे चाइवाई, पानी वाले ये सब उसके अर्थक प्रकट नहीं करते हैं दूसरा है राचना क्या अर्थक पर सब्द के तीर भेग बताये गए है पहला है रूर्शाबद दूसरा है यावीत सब्द 32 पर यस रहै 것으로 सब्द सबसे को ञें दिखेंके का निमर्थर रूर्शाबद जिन शब्दों के फुगड़े नहीं किये जाते हैं तथा अपने अर्थ के सामन्या रूम से ही जाने जाते हैं उसे रूर शाब्द कहते हैं जिनके तुगडे नहीं किये जाते हैं वे सामन्या अर्थ में ही जैसे का तर्षे रहते हैं वे नहीं बदाते हैं उसे रूर साब्द कहते हैं जैसे यहाँ पर है फूल, घर, पानू दूसरा है याविक सब्ड जो दो या दो सब्दों से अधिक सब्दों से मिलकर बनते हैं उसे याविक सब्ड कहते हैं जैसे यहाँ पर प्रयोग शाला है, विद्याला है ये प्रयोग शाला और विद्याले दो सब्दों से मिलकर बने हैं प्रयोग जोड शाला प्रयोग एक सब्द है शाला बुश्रा सब्द है दोनों को मिला कर बना है प्रयोग शाला उसी प्रकार विद्या एक सब्द है आले बुश्रा सब्द है दोनों को मिनारे से बना है विद्याल है तो ये दो या दो शब्दों के में से एक शब्द बनता है तिसरा है योगूर्षब्द योगूर्षब्द क्या है? जो शब्द दो या दो से अधिकी सब्दों से मिलकर बनते हैं आज में एक विशेस अर्थ प्रगड करते हैं वे दो या दो सब्दों से बनते हैं लेकिन वे विशेस अर्थ प्रगड करते हैं उसे योगरूर शब्दत करते हैं जैसे यहां बर उदाहरान है नील कंख एक विशेस अर्थे में नील कंख नीला जोर कंख अर्थात निला है जिसका कंथ एक विशेश अर्थ हुआ उसी प्रकार लंब उदर लंबा जो उदर अर्थात लंबा है जिसका उदर तो इस तरह से ये प्रचना के अधहार पर सब्द तीन प्रकार के हैं ग्रूण शाब्द याउगित साब्द और योग्रूण साब्द अर्थ क्या दहार पर दो प्रकार के हैं सार्थक शब्द और निरार्थक शब्द इस तरह से हमने देखा शब्द विचार क्या है शब्द विचार अर्थात शब्द है जो की दो वर्णों के मेल से एके साथ तक समु बनाते हैं विली सम है